वो उसे फ़ोन करते, धमकियाँ देते, गालियाँ देते, उसकी फ़ोटो मॉर्फ करके उसके परिवार वालों को भेजते और तो और उसके फ़ोन में जिनके नंबर सेव थे उन्हें भी भेजते, करीबियों को पौन भेजते। ये कहानी है बेंगलुरु के नंद कुमार की। बावन साल के नंद कुमार अब दुनिया में नहीं है, उनकी जान खुदकुशी के कारण चली गई। आरोप है कि Loan App के जरिए कर्ज देने वाले लोगों ने उन्हें मौत के मुंह में धकेल दिया। अब जरा इन हेडलाइंस पर नजर डालिए। चाइनीज ऐप से लिया था लोन, दोगुना रकम लेकर भी वायरल कर दिए अश्लील फोटो, डिप्रेशन में युवती। मुंबई की साइबर पुलिस ने फर्जी इंटरनेशनल Loan App रैकेट का किया पर्दाफाश। तेलंगाना में 2022 में Loan App Fraud के 900 केसेस। Loan App माफिया का शिकार बना शख्स, 5000 के बदले चुकाने पड़े साढ़े चार लाख रुपए। यह हेडलाइंस हमें समझाती है कि Nand Kumar instant loan app के अकेले शिकार नहीं थे। लिहाजा आज के वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आप इन Loan App के झांसे में आने से कैसे बच सकते हैं। लेकिन पहले आपकी जेब से जुड़ी हेडलाइंस। RBI ने महंगाई से निपटने के लिए रेपो रेट में शून्य दशमलव पाँच फीसदी की बढ़ोतरी की है। अब रेपो रेट चार दशमलव नौ फीसदी से बढ़कर पाँच दशमलव चार फीसदी हो गया है, यानी आपकी ईएमआई पर बोझ भी बढ़ेगा। RBI ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए जीडीपी के अनुमान को सात दशमलव दो फीसदी पर कायम रखा है और कहा है कि वैश्विक आर्थिक स्थितियों का असर भारतीय अर्थव्यवस्था पर भी पड़ा है। आईटीआर ई वेरिफिकेशन करवाने की समय सीमा को 120 दिनों से घटाकर 30 दिन कर दिया गया है। संसद में केंद्र सरकार ने आठवें केंद्रीय वेतन आयोग को लेकर किए गए दावे से इनकार किया है, जिसमें कहा गया था कि केंद्रीय कर्मियों व पेंशनरों के वेतन, भत्तों व पेंशन के संशोधन के लिए आठवें वेतन आयोग का गठन नहीं होगा। 5G स्पेक्ट्रम का आवंटन 12 अगस्त को होगा। एयरटेल ने कहा है कि वह अगस्त महीने के अंत तक 5G सर्विस लॉन्च कर सकती है। कंपनी ने इसके लिए नोकिया, एरिक्सन और सैमसंग जैसी कंपनियों के साथ समझौता भी किया है। अब बात Instant Loan App की। हाल के सालों में कई कंपनियां ऐप के जरिए लोगों को फटाफट लोन मुहैया करवा रही है। इसके जरिए सस्ते में लोन देने का दावा किया जाता है। इसमें कुछ ऐप सही है तो कुछ फर्जी भी है, लेकिन अब इससे जुड़े धोखाधड़ी के कई मामले सामने आ रहे हैं। इन ऐप्स के जरिए बहुत कम समय में लोन मिल जाता है, ज़्यादा कागजी कार्रवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है और बैंक का चक्कर लगाना भी नहीं पड़ता। बस ऐप पर रजिस्ट्रेशन करना होता है और मिनटों में पैसा आपके खाते में। MoneyTap, PaySense, Cashe, Payme India, Navi जो 2 लाख तक लोन देता है, धनी ऐप, इसके ज़रिए तो 15 लाख तक का लोन मिल जाता है। इसके अलावा IndiaLends जो आपको 48 घंटों के अंदर लोन देता है। ऐसी और भी कई कंपनियां हैं।
आप जो फ्रॉड की खबरें सुन रहे हैं, ज़्यादातर चीनी लोन ऐप्स के ज़रिए हो रही है। इन ऐप्स पर बिना केवाईसी, बिना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लोन मिल जाता है। हालाँकि ऐसे ऐप से सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये loan App पहले ग्राहकों को फंसाते हैं, फिर उन्हें ब्लैकमेल भी करते हैं। भारत में करीब 1050 Instant Loan ऐप्स हैं, जिनमें गड़बड़ियाँ पाई गई। इनमें से करीब 750 ऐप्स अभी भी गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध हैं। 300 ऐप्स की वेबसाइट है, लेकिन वहाँ कम जानकारियाँ हैं। केवल 90 ऐप्स का ही कोई फिजिकल एड्रेस मिलता है। तो ज़रूरी सवाल ये है कि फ्रॉड से कैसे बचे। एसबीआई ने फ्रॉड से बचने के कई तरीके बताए हैं। पहला, अगर आप किसी Instant Loan App को डाउनलोड कर रहे हैं तो उसे वेरीफाई करें, उसके बारे में दूसरी जगह से भी जानकारियाँ जुटाएँ। किसी भी अननोन लिंक पर क्लिक ना करें। साथ ही किसी भी अनधिकृत Loan App का इस्तेमाल न करें, इससे आपके डेटा की चोरी हो सकती है। आपका डेटा चोरी न हो, इसके लिए फ़ोन में ऐप की परमिशन सेटिंग ज़रूर चेक करें। इससे ये सेफ रहता है और आपकी निजी जानकारी लीक नहीं होती। अगर आप किसी संदिग्ध ऐप के चक्कर में फंस गए हैं तो तुरंत पुलिस में शिकायत करें। लोन लेने से पहले सही प्लेटफॉर्म का चुनाव करना बेहद ज़रूरी है। इसमें कोई भी लापरवाही महँगी साबित हो सकती है। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि ऐप फर्जी है? देखिए, जब भी कोई Loan App डाउनलोड करे तो उसकी रेटिंग, रिव्यू ज़रूर पढ़ लें। ऐप स्टोर पर आपको ये सभी जानकारियाँ मिल जाती है, जिससे ऐप के बारे में डिटेल में पता चल जाएगा। ऐप को कौन सी कंपनी चला रही है और उसे किस कंपनी ने डेवलप किया, इस तरह की जानकारी अगर ठीक-ठीक मिलती है तभी उसे डाउनलोड करें। इसके साथ ये ज़रूर चेक कर लें कि Loan App के साथ कोई बैंक जुड़ा है या नहीं। नियम के अनुसार किसी भी Loan App के साथ अनिवार्य तौर पर कोई ना कोई एनबीएफसी ज़रूर जुड़ा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो सावधान हो जाए। फर्जी ऐप यूजर्स से कई तरह की जानकारियां मांगते हैं। अच्छा ऐप वही होता है जो यूजर से कम से कम जानकारी मांगता है। असली Loan App होगा तो वह यूजर को लोन देने से पहले अपनी पूरी जानकारी आपको देगा। ये सभी काम पारदर्शिता के साथ किए जाते हैं। अगर कोई ऐप ऐसा नहीं कर रहा है तो शक करें।